दोस्तों ये है Bajaj Pulsar 125 BS6 का Split Seat वेरिएंट। सबसे पहले मैं अपने दोस्तों को एक बात बता दूं कि अगर आप Bajaj Pulsar 125 यानी 125 सीसी वाली बाइक लेने वाले हैं और उसमें भी अगर आपको Split Seat चाहिए, Split Seat मतलब आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि इसकी जो सीट है वो दो भागों में विभाजित है, बीच से कटी हुई है, यही Split Seat वेरिएंट है। तो अगर आप ये लेने वाले हैं तो इसमें भी आपको दो वेरियंट मिलेंगे, जिसमें एक होगा ड्रम वेरियंट और दूसरा होगा डिस्क वेरियंट। यानी अगर आप डिस्क वाला मॉडल लेते हैं जो अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं तो ये सबसे टॉप मॉडल माना जाता है, और अगर आप इसका ड्रम मॉडल लेते हैं Split Seat में ही आपको आगे डिस्क नहीं चाहिए तो वो इससे करीबन सात हज़ार रुपये सस्ती देखने को मिलेगी, ठीक है। तो आप इस चीज़ को नोटिस कर लीजिएगा और कंप्लीट प्राइस क्या पड़ेगी ये हम वीडियो के आखिरी में आपको सारी चीज़ बता देंगे। वीडियो को बस आप लास्ट तक देखिएगा। और एक चीज़ और मित्रों की ये जो ब्रेकिंग की बात मैं आपको बता रहा हूँ, दोनों में ही आपको सीबीएस यानी कि कॉम्बी ब्रेक सिस्टम का सपोर्ट मिल जाता है, ठीक है। तो ब्रेकिंग आप डिस्क वाला लें या ड्रम वाला लें, दोनों में अच्छी ब्रेकिंग मिलेगी। हाँ, डिस्क वाले में आपका ब्रेक काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हो जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जीआरडी और आप देख रहे हैं राइट टू नो। वीडियो आपको अच्छी लगे, हमारी मेहनत अच्छी लगे तो करिएगा अपनी तरफ से लाइक, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सबसे पहले आगे आपको डिस्क मिल जाता है क्योंकि ये टॉप मॉडल है और इसकी साइज लगभग 240 यानी कि 240 एम एम रखी गई है। आगे वाला जो आप टायर देख रहे हैं ये आपको ट्यूबलेस टायर मिलता है और इसकी साइज 80 बाई हंड्रेड यानी कि अस्सी बटे सौ की रखी गई है, ठीक है। और ये टायर आपको आगे और पीछे दोनों ट्यूबलेस मिलता है तो उसके लिए कोई परेशानी की बात नहीं है। यहाँ जो फ्रंट का आपको सस्पेंशन मिलता है ये आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाता है। ये ठीक 150 सीसी वाली जो बाइक आती है पल्सर उसी की तरह हूबहू दिखती है और काफ़ी जो है बेहतरीन है। जिनकी पल्सर ड्रीम बाइक है वो जो है कम पैसे में इसे अफोर्ड कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए फ्रंट में जो आपको हेडलैम्प मिलता है, यहाँ पे आपको जो है एलईडी नहीं मिलती, लेकिन यहाँ पे हैलोजन बल्ब मिलता है जिसमें आपको एच एस वन का बल्ब लगा हुआ है, वो भी thirty five by thirty five watt का, ठीक है। साइड इंडिकेटर हमेशा की तरह पल्सर सीरीज में जैसा कि आपको मस्त वाले एकदम फ्लेक्सिबल जो है मिलते हैं साइड इंडिकेटर, वैसे ही इसमें आपको साइड इंडिकेटर मिलते हैं जिनके टूटने के चांसेस बड़े ही कम होते हैं। आप देख पा रहे होंगे इस समय स्क्रीन पे। और हमेशा की तरह पल्सर के रेगुलर डिज़ाइन में विंडशील्ड आपको प्रोवाइड की जाती है। आते हैं यहाँ पे हैंडल बार पे थोड़ा, तो यहाँ पे स्विच क्वालिटी आपको ठीक उसी तरह मिलती है जैसे 150 में मिलती है। Passing switch, low beam, high beam switch, side indicator switch और आपको हॉर्न मिल जाता है। जो अच्छी चीज़ मुझे लगती है वो ये है कि आपको जो है लाइट्स वगैरह भी मिल जाती हैं, तो रात में ये ब्लू कलर की लाइट जलती हैं, जब आप स्विच वगैरह देखेंगे तो काफ़ी खूबसूरत लगती हैं।
ये है इसका मीटर कंसोल जो कि आपको सेमी डिजिटल यानी कि digital plus analogue meter console मिल जाता है। और यहाँ पे लगभग आपको 125 सीसी बाइक के हिसाब से जितनी भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो सभी कंपनी यहाँ पे आपको प्रोवाइड करती है। तो नो डाउट कि इसके मीटर कंसोल को लेके हमें कोई खास शिकायत नहीं है। आते हैं यहाँ पे राइट हैंडल बार पे, तो यहाँ पे रेड कलर में आपको इंजन किल स्विच मिल जाता है और उसके नीचे आपको पावर स्टार्ट यानी कि सेल्फ स्विच की सुविधा उपलब्ध है। तो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इसके हैंडल बार और मीटर कंसोल की हो गई। और ये आप यहाँ पे मिरर सेक्शन इसका देख पा रहे होंगे, नो डाउट कि इनकी क्वालिटी भी आपको अच्छी देखने को मिलेगी। यहाँ पे आते हैं इसके फ्यूल टैंक पे, तो इसमें 11.5 यानी कि साढ़े ग्यारह लीटर का फ्यूल टैंक इसमें लगा हुआ है। तो आप जो है साढ़े ग्यारह लीटर तक फ्यूल इसमें भरवा सकते हैं। इसके बाद देखिए आते हैं, आगे बढ़ते हैं, इसके थोड़ा इंजन की तरफ बात कर लेते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको four stroke two valve twin spark BS six engine देखने को मिलता है। और जो मैक्स पावर मिलती है, उससे पहले डिस्प्लेसमेंट जान लीजिए कि 124.4 यानी कि 124.4 सीसी का इंजन इसमें लगा हुआ है। और जो मैक्स पावर मिलेगी आपको 11.8 यानी कि 11.8 पीएस की मिलेगी 8500 आरपीएम पर। जो मैक्स टॉर्क मिलेगा वो आपको 10.8 न्यूटन मीटर का आपको मैक्स टॉर्क मिलेगा लगभग 6500 आरपीएम पे। और एक चीज़ अभी आपने यहाँ पे देखी, आपको जो है फ्यूल गेज मिल रहा है। तो कंपनी दावा करती है कि pulsar 125 में वो आपको इलेक्ट्रॉनिक जो है इंजेक्शन की सुविधा उपलब्ध करवाए हैं। इसमें फ्यूल इंजेक्शन नहीं देते, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक इंजेक्शन जो है कंपनी आपको प्रोवाइड करती है। तो माइलेज आपका पहले से थोड़ा बहुत बेहतर होगा, नो डाउट, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन इसके बारे में हो गई। अभी थोड़ी सी आगे बात करते हैं तो इसमें गियर्स में आपको बता दूं कि कंपनी आपको पांच गियर्स प्रोवाइड करती है। तो अब जो है 125 सीसी बाइकों में भी अब पांच गियर्स आने लाजमी हो चुके हैं। तो नो डाउट कि जो पांचवें गियर पे हमें स्मूथनेस मिलेगी वो काफ़ी बेहतर होगी। और ये जो कलर आप देख रहे हैं, एक्चुअली ये ब्लैक एंड रेड कलर है। यहाँ पे आप जो है देखेंगे तो नियॉन वाला पैटर्न इसमें अप्लाई किया गया है, लेकिन इसमें जो थ्री डी मड लोगो है या फिर पल्सर की ब्रांडिंग है, पीछे Split Seat आप देख रहे हैं और यहाँ पे ग्रैब रेल भी आप देख रहे हैं जो कि स्प्लिट टाइप का ग्रैब रेल भी है। ये सब कुछ आपको रेड कलर में मिलता है और पूरी बाइक आपको ब्लैक में मिलती है। यहाँ पे सारी गार्ड की सुविधा उपलब्ध है। ये बाइक आप डेली कम्यूट के लिए काफ़ी अच्छे से इस्तेमाल कर पाएंगे। अगर आप ऑफिस वर्क करते हैं और डेली आपका रूटीन है 30 किलोमीटर 40 किलोमीटर का, तो ये बाइक आपको काफ़ी बढ़िया होगी, क्योंकि इसका माइलेज भी अब तक कंपनी ने दावा किया है कि उन्हें 50 प्लस का माइलेज मिल जाता है। जो पुराने जो है 125 के जो है राइडर हैं, उन्होंने मैंने बात की, उनसे मैंने माइलेज के बारे में पूछा तो वो इसके माइलेज को लेके संतुष्ट हैं और कुछ लोग संतुष्ट भी नहीं है। उनको ऐसा नहीं है कि पूरा प्रॉपर माइलेज मिल रहा है, लेकिन फिर भी आप एवरेज अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको 50 तक का माइलेज आप इसमें निकाल सकते हैं अगर आप इसे इको मोड में राइड करेंगे तो, ठीक है। और अगर आप और अच्छी राइड करते हैं तो नो डाउट कि आप उससे भी ज़्यादा का माइलेज निकाल पाएंगे। पीछे वाले सेक्शन में पीछे वाले प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे आपको ड्रम ब्रेक मिलता है, जिसकी साइज़ लगभग जो है 130 यानी 130 एम एम की रखी गई है। और पीछे वाला जो टायर आपको मिलता है ये लगभग आपको 100 बाई 90 यानी कि सौ बटे नब्बे का मिलता है और ये भी जो है 17 इंच का ट्यूबलेस टायर है।
तो आगे और पीछे दोनों ही 17 इंच के टायर और ट्यूबलेस हैं, तो आपको कोई खासा समस्या नहीं होगी। इसका जो पीछे सस्पेंशन आपको मिलता है ये आपको मिलता है ट्विन गैस शॉक सस्पेंशन। और इसके बाद सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। थोड़ी सी मैं डायमेंशन की बात कर लूँ तो इस बाइक की जो लेंथ है वो 2042 mm है। इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस 165 mm, सीट हाइट इसकी 790 यानी कि 790 mm, हाइट इसकी 1060 mm और जो इसका वेट है वो 142 यानी कि 142 किलोग्राम की ये बाइक है। और फ्यूल फिलिंग करने के बाद जो है वेट जो है बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये एक तरीके से कह सकते हैं कि 125 सीसी में भी काफ़ी हैवी बाइक है। और अभी आपने इसका कैटलिटिक कन्वर्टर भी देखा, ये कैटलिटिक कन्वर्टर जो है फिल्टर का काम करता है और पोल्यूशन को काफ़ी कंट्रोल किया जाता है। तो ये सभी BS6 बाइकों में आपको कैटलिटिक कन्वर्टर देखने को मिल जाता है। तो लगभग मैंने सारी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको बता दी। अब थोड़ी सी बात प्राइस की कर लेते हैं। तो गौर से सुनिएगा कि अगर आप इसका डिस्क वाला वेरिएंट नहीं लेंगे, ड्रम वेरिएंट लेंगे, तो उसकी ex showroom price Prayagraj UP India में लगभग तिहत्तर हज़ार दो सौ चौहत्तर यानी कि seventy three thousand two hundred seventy four rupees है। और कंप्लीट बाइक लगभग आपको जो है ninety three thousand to ninety six thousand यानी कि तिरानवे हज़ार से छियानवे हज़ार में आपको मिल जाएगी। अब थोड़ी सी आगे बढ़ते हैं, ये वाला वेरिएंट जो आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं, अगर मैं इसकी बात करूं तो लगभग अस्सी हज़ार रुपये इसकी एक्स शोरूम प्राइस इस समय चल रही है प्रयागराज में। कंप्लीट बाइक आपको ninety six thousand to one lakh यानी कि छियानवे हज़ार से एक लाख के बीच में कंप्लीट बाइक आपको मिल जाएगी। देखिए प्राइस को लेके आप लोग बहुत ज़्यादा डिस्कस करते हैं कि प्राइस गलत बताई गई है, कैसे बताई गई है। तो देखिए ये कंपनी भी इंफॉर्मेशन नहीं देती, बिना किसी नोटिस के जो है वो प्राइस चेंज कर देते हैं। इसीलिए मैं आपको एक बजट के तौर पे बताता हूं ताकि आप इसी के बीच में अपना एक जो है बजट निर्धारित करें अगर आपको ये बाइक लेनी है तो। तो दोस्तों अगर आपके कोई डाउट है तो हमारी इंस्टाग्राम आईडी डेविड राहुल जी आर पे हमें फॉलो करके आप मैसेज कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए फ्रेश अपडेट के साथ। मेरे सभी दोस्तों को मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत।